S S C C H S L Bharat में सबसे लोकप्रिय सरकारी नौकरी की परीक्षाओं में से एक है और कई उम्मीदवारों इस परीक्षा में अपना भाग्य आजमाने की कोशिश करते हैं। S S C C H S L के माध्यम से उम्मीदवारों को अवर श्रेणी लिपिक, अपर श्रेणी लिपिक, डाक छंटाई सहायक और कोर्ट क्लर्क के रूप में विभिन्न सरकारी विभागों में स्मयी श्रेणी के अंतर्गत नियुक्त किया जाता है। एसएससी की तैयारी का क्षेत्र बहुत बड़ा है और भारत में तेजी से विकसित हो रहा है क्योंकि हर साल लाखों नए उम्मीदवार इस परीक्षा की तैयारी करते हैं। S S C C H S L परीक्षा की तैयारी शुरू करने के लिए है आपको पाठ्यक्रम, परीक्षा का पैटर्न और इस परीक्षा में पूछे गए सवालों के पैटर्न के बारे में एक स्पष्ट जानकारी होना बहुत आवश्यक है। S S C C H S L परीक्षा में मुख्य रूप से चार विषय होते हैं: जनरल इंटेलिजेंस और रीजनिंग, क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड, अंग्रेजी भाषा और रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन, सामान्य जागरूकता। एसएससी परीक्षा के लिए पुस्तकें, विषयवार सूची, जनरल इंटेलिजेंस और रीजनिंग, जनरल इंटेलिजेंस और reasoning. S S C C H S L परीक्षा में सबसे महत्वपूर्ण और ज्यादा समय लेने वाले अनुभागों में से एक है। इस अनुभाग के सवाल को पढ़ने और पूछी गई समस्या को समझने में अधिक समय लगता है। समस्याओं की गलत समझ से अंकों की कटौती और विभिन्न प्रकार के प्रश्नों, जो कि एक विशेष विषय के अंतर्गत आते हैं, को हल करने में समय का अपव्यय भी होता है। इसलिए आपको सभी प्रकार के सवालों के बारे में पूर्व समझ होनी चाहिए है। इसके कारण एक व्यापक अध्ययन गाइड की मांग उत्पन्न होती है। इस संदर्भ में रीजनिंग के लिए कुछ मानक पुस्तकों को नीचे साझा किया गया है। एम ए पांडे द्वारा एनालिटिकल रीजनिंग। इस पुस्तक में S S C C H S L परीक्षा के जनरल इंटेलिजेंस अनुभाग से पूछे गए सभी टॉपिक्स को कवर किया गया है। यदि आप इस पुस्तक का अनुसरण कर रहे हैं तो आपको इसमें अच्छी मात्रा में अभ्यास के पेपर्स और प्रश्नावली मिल जाएगी। अगर आप S S C C H S L के लिए तैयारी कर रहे हैं तो ये एक लाभदायक खरीद है। इसके अलावा इस पुस्तक में कुछ अवधारणाओं को आवश्यकता अनुसार और अधिक परिशोधित करने की जरूरत है। हालांकि यह S S C C H S L परीक्षा की तैयारी के लिए उपयुक्त पुस्तक है क्योंकि इसमें इस परीक्षा में पूछे जाने वाले सभी प्रकार के प्रश्नों सम्मिलित हैं। आर एस अग्रवाल द्वारा verbal and non verbal reasoning and modern approach. यह S S C C H S L परीक्षा की तैयारी के लिए सबसे अधिक खरीदी जाने वाली और संदर्भित किए जाने वाली पुस्तकों में से एक है। यह पुस्तक सामान्य बुद्धि अनुभाग के लिए पूर्ण नियोजित है। इसके साथ और साथ आपको प्रत्येक अध्याय में अभ्यास के लिए सवालों की पर्याप्त मात्रा मिल जाएगी। इस पुस्तक के बारे में सावधानी से एक ध्यान देने योग्य बात यह है कि प्रत्येक अध्याय के अंत में दिए गए सवाल कठिन और S S C C H S L परीक्षा की तैयारी के संदर्भ से बाहर है, इसलिए इस कठिन सवालों को हल न करें। क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड इस अनुभाग से विस्तृत, विविध और विभिन्न स्तर की जटिलता वाले सवाल पूछे जाते हैं। इस अनुभाग में आपको अवधारणाओं के गहन अभ्यास और स्पष्टता होनी आवश्यक है।
ये अनुभाग अन्य वर्गों की तुलना में लंबी गणनाओं और प्रश्नों की देरी से समझ के कारण बहुत ज्यादा समय की खपत लेता है। इसलिए परीक्षा में शुरुआत में एप्टीट्यूड के सवालों को हल करने की सलाह नहीं दी जाती है। तदनुसार इसे छोड़कर अन्य अनुभाग पर जाएं। हमने इस खंड के लिए कुछ मानक पुस्तकों का पता लगाया है। आइए इस पर एक नजर डालें। सर्वेश वर्मा द्वारा क्वांटम कैट, यह पुस्तक S S C C H S L परीक्षा के स्तर दो में सफलता प्राप्त करने के लिए एक पूर्ण पैकेज है। आपको केवल सूत्रों पर पकड़ होने से आपको ज्यादा प्रभावशाली परिणाम नहीं मिलेंगे। S S C C H S L में अच्छी तरह से स्कोर करने के लिए अवधारणाओं की अच्छी समझ होनी आवश्यक है। इस पहलू में यह पुस्तक बहुत अच्छी है, लेकिन पुस्तक बहुत ज्यादा वर्णनात्मक है और कभी-कभी सवाल SSC के पॉइंट से देखने पर काफी मुश्किल नजर आते हैं। इस किताब को विशेष रूप से कैट उम्मीदवारों के लिए बनाया गया है। हालांकि उस पर ध्यान न दें और इस पुस्तक को आगे आप विभिन्न सरकारी कार्यालयों में L D C, U D C, court clerk या डाक छंटाई सहायक के रूप में नौकरी सुरक्षित करने में प्रयोग कर सकते हैं। राकेश यादव द्वारा एडवांस मैथ्स, इस पुस्तक के लेखक SSC उम्मीदवारों के बीच बहुत प्रसिद्ध है क्योंकि इसमें उन्होंने SSC परीक्षाओं के लिए गणित की तैयारी करने का एक प्रभावी तरीका प्रस्तुत किया है और इसमें एप्टीट्यूड के सभी सवालों की अवधारणाओं को शामिल किया गया है। आप इस पुस्तक तभी पढ़ें अगर आप शुरू से आरंभ नहीं कर रहे हैं। इस किताब को मुख्य रूप से गणित की SSC CHSL की टीयर दो के लिए रेफर किया जाता है। इसके अलावा इस पुस्तक को पढ़ने के लिए आपको मूल बातें स्पष्ट होनी चाहिए। इससे पहले आप इस किताब के साथ शुरू न करें। ये दोनों स्तरों की शुरुआत से तैयारी शुरू करने के लिए बेहतर है। इससे आपको बाद में टीयर डैश दो के लिए तैयार करने की जरूरत नहीं होगी। हालांकि ये उम्मीदवारों के लिए एक अच्छी खरीद है यदि आपको इस विषय की बुनियादी जानकारी है। एम टेरा द्वारा क्विक मैथ्स, यह SSC उम्मीदवारों के लिए एक उपहार की तरह है क्योंकि इस किताब में मुख्य रूप से शॉर्टकट विधियों के लिए डिजाइन किया गया है जो कि उम्मीदवारों के बीच बहुत लोकप्रिय हैं। हालांकि इसके लिए आपको अवधारणाओं के बारे में गहराई से जानकारी होनी चाहिए क्योंकि शॉर्टकट विधियों को इनकी जानकारी के बिना लागू नहीं किया जा सकता है। अंग्रेजी भाषा और रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन अंग्रेजी भाषा अनुभाग भी अन्य वर्गों की तरह समान भार का होता है। हालांकि इस खंड में उम्मीदवारों की कमजोरी यह है कि अधिकांश सवाल प्रकृति में संदिग्ध होते हैं और इनमें स्कोरिंग करना मुश्किल होता है क्योंकि आप अपने जवाब के बारे में निश्चित नहीं होते हैं। हालांकि ये अनुभाग बहुत स्कोरिंग और कम समय लेने वाला होता है क्योंकि आपको सिर्फ पढ़कर ही पूछे गए प्रश्नों का जवाब देना होता है।
जो उम्मीदवार अंग्रेजी में अच्छे होते हैं उनके लिए ये खंड समय बचाने वाला होता है। हमने नीचे इस अनुभाग के लिए कुछ सबसे उपयुक्त पुस्तकों का सुझाव दिया है। एस पी बख्शी द्वारा ऑब्जेक्टिव इंग्लिश, इस किताब को उन उम्मीदवार जो मुख्य रूप से शब्दावली, मुहावरे और वाक्यांशों आदि के बारे में चिंतित हैं, के लिए अच्छा माना गया है। हालांकि व्याकरण के नजरिए से आपको इस पुस्तक पर ज्यादा निर्भर नहीं होना चाहिए, विशेष रूप से SSC CHSL की टीयर दो परीक्षा के लिए। यह SSC CHSL तैयारी के दौरान इस पुस्तक का प्रयोग एक सहायक पुस्तक के रूप में उचित है। कट कैंपस द्वारा प्रिंस तो पैरामाउंट आइस पुस्तक में विभिन्न व्याकरण के नियमों और वास्तविक संदर्भ में उनके आवेदनों का स्पष्टीकरण ठीक से वर्णित है। ये किताब S S C C H S L tier दो परीक्षा के लिए बहुत महत्वपूर्ण है। आपको मेरिट सूची में एक स्थान प्राप्त करने के लिए जितना संभव हो सके उतना इस पुस्तक का अभ्यास करना चाहिए। नॉर्मन लुईस द्वारा वर्ड पावर मेड ईजी अंग्रेजी अनुभाग में पास होने के लिए अंग्रेजी शब्दावली में अच्छा होना जरूरी है। वह इसके लिए ये पुस्तक बहुत महत्व रखती है। केवल परीक्षा पास करने के लिए नहीं, बल्कि भविष्य में उपयोग के लिए भी इस पुस्तक को खरीदा जा सकता है। सामान्य जागरूकता। सामान्य जागरूकता अन्य अनुभागों में सबसे आसान खंड माना जाता है। पूछे गए प्रश्नों में से अधिकांश सामान्य ज्ञान से लिए जाते हैं, इसलिए आपको ज्यादा दैनिक समाचार पत्रों या करंट अफेयर्स को पढ़ने की जरूरत नहीं है। इस खंड के प्रश्नों का जवाब देने के लिए कि न्यूनतम समय की आवश्यकता है और आप नाममात्र प्रयासों के साथ इसे तैयार कर सकते हैं। निम्नलिखित पुस्तक इसके लिए अच्छी साबित हो सकती है। लूसेंट सामान्य ज्ञान इस पुस्तक का कोई अन्य विकल्प नहीं है और कभी हो भी नहीं सकता। बस इस पुस्तक को पढ़ने और इसे समय समय पर दोहराने की जरूरत है और आप निस्संदेह परीक्षा में उच्च अंक स्कोर कर सकते हैं। बस आपको इसे बार बार दोहराने की जरूरत है। किसी भी प्रतियोगी परीक्षा में आपके पास सही तैयारी सामग्री का होना सबसे महत्वपूर्ण है। इसके अलावा एक और महत्वपूर्ण बात यह है कि आप पुस्तकों की एक सीमित संख्या का ही अनुसरण करें और अन्य किताबों को पढ़ने की बजाय इन्हीं पुस्तकों को बार-बार दोहराएं। तो ऊपर चर्चित पुस्तकों में से उचित पुस्तक को बुद्धिमानी से चुनें और तैयार करें और सफलता के लिए जरूरत होती है धैर्य, अभ्यास और दृढ़ता की। अगर आपको हमारा video अच्छा लगा तो शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद। S S C C H S L Bharat में।